अनुछेरे और रहेखम बताब DSA1 कोस और आज वीडियों बात करने वाले हैं टॉपलोजिकल सौर्टिंग यूजिंग BFS इससे पहले वाली वीडियो में देखा था टॉपलोजिकल सौर्टिंग यूजिंग DFS आज BFS की हल्प से बात करने वाले हैं इस अल्गॉर्दम को कहता है कांस अल्गॉर्दम बिफोर वी इन इन डाट ओर्टरिंग ठीक है तो इसके लिए अगर हम निकालने का ट्राई करेंगे तो वह Primus एक टारा चीज रोता है कि एक ग्राफ के लिए मल्टिपल ओर्टरिंग भी होको हो सकते हैं जैसे सकी है अजा इस के लिए सकते हैं इसकी topological ordering आप लोग जड़ा सोचो उसकी वाद में आपको बताता हूं तो इस algorithm के पीछे एक base है वो base यह है कि अगर कोई भी आप लोगों को directed acyclic graph दे रखा है तो उसके अंदर पक्का एक ऐसी vertex होगी जिसकी in degree 0 है और पक्का एक ऐसी मतलब है in degree, in degree का मतलब होता है ऐसी कितनी edges हैं जो कि किसी vertex के ओपर आ रही है ठीक है जिनका destination वो vertex है तो 2 के लिए आप देख्कते हो सिर्फ एक edge है जिसका destination 2 है similarly इसके लिए देख्कते हो यहाँ पर 13 edges इसके अंदर घुस रही है वन के अंदर तो इसका in degree जो है वो 3 है तो रैड कलर से मैंने आप पर in degree लिखा हुआ है हर vertex के लिए और out degree होता है कि इस vertex से कितनी edges निकल रही है ठीक है तो आप यहाँ देख सकते है जैसे 4 एक ऐसी vertex है जिसका out degree 0 है तो अगर एक directed recycly graph है तो उसके अंदर पका यह make sure हो रखा होगा कि एक vertex ऐसी होगी जिसकी in degree 0 होगी at least एक और at least एक vertex ऐसी होगी जिसकी out degree 0 होगी इसी का फायदा उठाके हम लोग इसके अंदर topological sorting कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं topological sorting using BFS तो BFS को करते हैं हमें Q करते हैं Q का एक Q होती है हमारे पास और इस Q के अंदर हम elements डालते हैं और उसके बाद elements को भार निकालते हैं और उस elements से जितने भी नेपर हैं जो अभी तक विजिट नहीं हुए उनको element को Q में डालते हैं इस तरीके से हमारा काम होता है Well, Same concept आप लोग यहाँ भी लगा सकते हो, किस तरीकिस लगाओगे रोगा है आप लोग उन vertex को लोगे पहले जिनकी indigree 0 है और उनको आप Q में डालोगे सबसे पहले ठीक है एक element को भार निकालो Q में से, जब तक Q खतम ना हुए, तब तक यह process repeat करो, कि एक element को भार निकालो Q में से, तो हमने 0 को भार निकाला, 0 को हम लिख दिए कि हाँ, ठीक है, 0, यह output के अंदर हमने 0 को डाल दिया, ठीक है, 0 को निकाला, 0 से जितने भी neighbors हैं, उन सभी के पास जाओ, और उन सभी neighbors की इंडिगरी को एक एक कम कर दो, ठीक है, तो 0 से हम जा सकते हम 3 पह, और 0 से आ सकते हम 2 पह, तो 3 की इंडिगरी को एक कम कर दो, तो यह हो जागा 2 से 1, और इसकी भी इंडिगरी को एक कम कर दो, तो यह हो जागा 1 से 0, ठीक है, और 1 माइनस करने के बाद, जिस अब अगला element निकालो Q मैंसे और यही process repeat करते रोगे तो आप लोगा topology को sorting हो जाएगा तो अगला निकाला हमने तो अगला 5 निकला 5 को हमने यहां लिगती है अब 5 के neighbors में जाओ और जो भी neighbors उनकी इंडिगरी को 0 कर दो एक कम कर दो तो यह neighbor है इसकी इंडिगरी कम हो गई एक यह neighbor तो यह जीरो हो गई इसको भी डाल दो Q में तो अब Q में डल गया 3 तो अब हम Q में से element को अगला 3 ही element है Q में तो 3 को आप निकाला अब 3 के जो भी neighbor उनके साथ सेम काम करेंगे तो इसकी इंडिगरी को एक कम कर दो जागा 1 से 0 और जैसी यह 1 से 0 हो जागा इसको भी हम 1 को डाल देंगे इस Q में 3 तो निकल चुका था 1 को हमने डाल दिया अब 1 के neighbors के साथ भी सेम करने वाले है पहले वन को बाहर निकालो वन का आट वूट में लिखो और वन के जो भी neighbor है वन का neighbor है सरफ यह 4 इसको इंडिगरी को 0 करो इसको भी आप इस Q में डाल दो 4 को 4 को डाल दें Q में आप 4 को भार निकालो Q में से 4 को प्रिंट कर दो और उसके आथ 4 के जो भी neighbor से हैं लेकिन 4 का कोई भी neighbor नहीं है तो यहीं पर आप लोगं का रुख जाएगा Q यहाँ पर खतम हो जागी और जैसे Q खतम हो जागी हम लूप से भार निकल जाएगे तो आप लोगं को दिख रहे हैं Q का यूज करके हम लोग BFSE कर रहे होते थे यहाँ भी हम लोग BFSE कर रहे हैं और आप लोग कैसे कैसे होते हैं यह valid topological ordering ही है इसकी help से क्योंकि आप लोग Q में element तभी डाल रहो जब उस element की in degree 0 है और जिस element को आप लोग Q में पहले डाल तो कि यह valid topological ordering ही है तो यह एक ordering हो सकती है आप यहाँ पर दिख सकते हो मैंने इन दोलों के अलाबा एक अलाग ही topological ordering निकल के आगे लेकिन यह भी valid है तो इस ते किस हमारी BFS का यूज करके बनता है आप चरब इसका code कर दिता हूँ code के बाद आप आप लोगं को और clearly समझवाने तो यह रा code यहाँ पर मैंने DFS वाला code किया हुआ था पहले इसको मैंने comment आउट किया हुआ है इसी के अंदर BFS वाला code कर समझना है तो इससे पिछली वीडियो देखना है उसमें आपको मैंने पूरा समझा रखा है तो सबसे पहले हमें एक in degree नाम का array बनाना पड़ेगा र से आप लोग in degree find कर सकते हो तो यह रहाँ वो for loop देखो आप double for loop है यह basically करके रहा है हर adjacency list के अदर हर एक element में जा रहा है और चेक कर रहा है कि वह element adjacency list में कितनी बार appear हो रहा है और उसके लिए इस इंडिगरी को प्लस-प्लस कर दे रहा है और यह मैं कैसा कह सकता हूं कि यह तो यहां पर 3 लिखा और 2 लिखा और 2 लिखा हूँ तो मैं कैक रहा हूँ basically 3 वाली position पर जा हूँ और प्लस-प्लस कर दे रहा हूँ तो three वाली position पर one और two पर जागगा one अब जब दुबारा से three मिलेगा तो जो कि मिलेगा जब two से आप three बजा रहे हो तो two से भी three लिखा हो होगा 2 के लिए 3 भी लिखा होगा तो आप अगें 3 के लिए प्लस प्लस कर दोगों तो यह निगरी को प्लस प्लस कर दो क्योंकि इसका मतलब यह है कि इस वर्टेक्स को एक डस्नेशन बाना गया इस नहीं वाली एज़ के अंदर और यह find करने के लिए जो for loop चल रहा है वो कि इसकी time complexity आएगे इस for loop की इसके आएगी number of edges time ठीक है तो big o of e आएगा क्योंकि जितनी edges होंगी उतनी बारी यह वाला आप लोगों का operation perform हो रहा होगा अब BFS call कर आते हैं दिखते हैं क्या क्या चीज़े पास कर रहे हैं तो इसके अंदर हमने parameters पास की हो हैं सबसे पहले array list of array list which is the graph itself then number of vertices इसके अंदर कितने वो पास की हैं उसके बाद array list of integer answer की इसके अंदर हमारा finally answer आने वाला है और साथ में हमने एक indegree वाला array जो उपर निकाला दाल दो ठीक है तो इस तरीके से वो Q में add हो जाएगी vertex उसके बाद जब तक हमारी Q empty नहीं आदी तब तक हमारा यह loop चलेगा और इसके अंदर हमसे पहले current element को पॉप करेंगे इस element को पॉप करने कि तुरंद बाद आप इस element को अपने answer वाले array में भी डाल दो ठीक है तो य minus minus indegree neighbor लिखने से उस जगह की indegree एक कम हो जाएगी और हम साथ में check कर ले रहे हैं तो यह basically दो line को एक line में लिखने का तरीक है हम check कर ले रहे हैं कि इसकी indegree अगर 0 है तो आप लोग इस neighbor को अब डाल सकते Q के अंदर otherwise आप लोग इसको ignore कर दो अगली iteration में कभी ना क्यों डल ज array तो उस list को मैंने array में इस तरीक से convert कर दिया और finally minus list को इस array को return कर दिया तो यह आप देख सकते हैं इसको मैं एक बाद dry run करके दिखाए तो यह थोड़ा सा complicated है DFS के मुकाबले थोड़ी सी जादा चीजें इसके अंदर लग रही है लेकिन जादा मुश्किल है नहीं अगर आप लोग दिखोगे ठीक है तो मैं समझाते हूं किस तरीके से काम कर रहा है अब दो समझते है किस तरीके से यह काम कर रहा है तो सबसे पहले तो हमने Q बनाई अब इसके इन डिगरी जीरो कर जागा उसकी इन डिगरी जीरो है। कम करेंगे तो 5 जे 1, क्योंकि इसको विखाए रोगई तो हमने 2 को की मेंडाल दिया इस तरीके से, उसके बाद हम अगले element को निकालेंगे भार, तो 5 बाहर निकलेगा, 0 निकल गया निकल गया, current हो गया हमारा 5, 5 को हमने answer वाले array के अंदर भी डाल दिया, उसके बाद 5 के जितने भी neighbors हम किएगे कि इंडिगरी को कम कर दो, तो 1 की इंडिगरी को हम कम करेंगे, तो 1 की इंडिगरी पहले 3 थी, अब हो जाएगी 2 और अगला है 4, 4 की इंडिगरी हो जाएगी 2 से 1, तो इसके बाद यहाँ पर एक खतम हो जाएगा, हम अगला element भाहर निकालेंगे, which is 2, 2 को निकालेंगे, 2 हो जाएगा हमारा current element, और 2 हमारा answer में बिदल जाएगा, 2 के neighbors की इंडिगरी को हम करते हैं कि, तो है neighbors 3 and 1, तो 3 वाले को हम करेंगे, तो यह हो जाएगा 0, इसको हम तो एक ही neighbor है, इसका 1, 1 की इंडिगरी को हम करते हैं, तो हो जाएगा 0, और जैसी हो जाएगा 0, इसको डाल दो Q के अंदर, 1 को आप यहाँ डाल दोगे, उसके बाद 1 को भाहर निकालोगे, 1 हो जाएगा आपका current, और 1 के जितने भी neighbors है, उनकी इंडिगरी को हम कर दोगे, तो 1 का neighbor है, सिर्फ 4, ठीक है, तो 4 की इंडिगरी को हम कर देते हैं, तो 4 की इंडिगरी हो जाएगे 0, और जैसी 0 होगी, 4 को भी आप यहाँ पर लिखना है, उसके बाद अगली बार में 4 को भाहर निकालेंगे, 4 हो जागा हमारा current, और 4 को हम answer में भी लिख देंगे, उसके बाद 4 के जो भी neighbors उनकी इंडिगरी को का एक एक कम करेंगे, लेकिन 4 का कोई भी neighbor नहीं है, और इस तरीके से आप देख रहे हो, लूप से हम भाहर निकल जेंगे, वाइल लूप से, और हमारे क्यूब यहाँ पर empty हो जाएगी, आपके क्यूब हो गई और आपके answer के अंदर सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसके बाद हम बात कर रहे होंगे, कुछ और टॉपिक्स की जो कि निकल सकते हैं, कुछ और कोशन की बात कर रहे होंगे, इस वीडियो में इतना ही था, यह वीडियो अगर आप लोगो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर देना, कर देना से झाल झाल झाल